बरेली में चुनावी रंजस के चलते बीडीसी विजेता मीना देवी की भावी की हत्या कर दी गई आरोपियों ने घर में घुस कर बीडीसी मीना देवी की भावी की हत्या कर दी और मौके पर पहुचे पुलिस ने शौक को पोस्ट माटन के लिए भेज दिया और आरोपियों के खिलाफ थानव भूता में मुकदमा दर्श कर लिया है बताती चले थानव भूता के गाउ भंडरिया में चुनावी रंजस में BDC प्रत्याशी मीना देवी की भावी को गाउ के प्रधान प्रत्याशी योगेंदर गैंगवार और बीडीसी प्रत्याशी मुनीश वा अन्य लोगों ने घर में घुस कर लाठी डंडों से पीट-पीट कर हत्या कर दी मीना देवी के पती छतरपाल ने बताये कि पंचयाच चुनाव में भंडरिया भगनापूर से उनकी पत्नी मीना देवी बीडीसी के पत्ध के लिए गाउ के ये मुनीश के खिलाफ खड़ी हुई थी जहां चुनाव में मीना देवी जीत गए इसी बाद से नाराज होकर बीडीसी प्रत्याशी मुनीश प्रधान प्रत्याशी योगेंदर और अन्ने लोग मीना देवी के घर में घुस गए और लाटी डंडों से हामला कर दिया इस हामले में मीना की भाबी खायल हो गई और बाद में उसकी मौत हो गई ACP देहात राजकुमार अग्रवाल ने बताया कि पंचाय चुना के रंजस में दोनों पक्षों में लड़ाई हुई थी जिसमें एक महिला की हत्या हुई है मौके पर पहुंच कर शौक अप उस्माटम के लिए भेज कर जात शुरू कर दी गई है अज दो परोसी पक्षों में जगड़ा हुने के कारण एक पक्ष से चार लोग और दूसरे पक्ष से तीन लोग चोटिल हुए है चोटिल लोगों को अस्पताल में पहुचाया गया है कोहीं दोराने उप्चार एक महिला की मरत्ती हो गई है इसके संदर में प्रतम सूचना रिपोर्ट की पंजिगरत करने की कारवाई चल रही है कटना में मार्पीव के संदर में कुछ लोगों को पुलिस के दोरा हिरासत में लेकर पूस्टांस की जा रही है